दोस्तों नमस्कार, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel target entrance exam पर। और दोस्तों फाइनली हमारा allotment result आ गया है, कल ही आ गया था, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए कई सारे लोगों को कॉलेज मिला है, कुछ लोगों को कॉलेज अलॉट नहीं हुआ है। तो इसमें हम काफ़ी बात करने वाले हैं इस चीज़ पर, ठीक है, कि जिन्हें कॉलेज नहीं मिला है वह सेकंड राउंड में कैसे counselling कर सकते हैं। कई सारे लोगों के डाउट्स आ रहे थे कि सेकंड राउंड में कितनी फ़ीस पे करनी होगी या फिर उसका क्या प्रोसीजर रहने वाला है, ठीक है, क्या फ़ीस रिफंड होगी या नहीं होगी, मतलब बहुत सारे क्वेश्चन आपके आ रहे थे। काफ़ी लोगों ने मैसेज किए थे फेसबुक पर भी, तो मैं उसी चीज़ उन्हीं चीज़ों को लेकर कुछ डिस्कस करता हूँ, ठीक है। तो चलिए देखते हैं, इस तरीके से आपको कुछ कॉलेज अलॉट हो गया होगा, जिसे भी जो भी हुआ होगा, ठीक है। हम इसके बाद की बात करते हैं कि अगर देख देखिए किसी को कॉलेज अलॉट हो गया तो मैंने उनके लिए वीडियो बना दी है, लास्ट वीडियो, उसमें बताया कि उन्हें क्या क्या documents लेकर वहाँ पर रिपोर्टिंग करनी है। तो वो सारे documents आप वहाँ पर देख लीजिए कि ये आपको documents ले जाने हैं, वहाँ पर आपको रिपोर्टिंग करनी है। फ़ीस का क्या है, फ़ीस देखिए आपको आज पेमेंट करनी पड़ेगी। जिनको प्राइवेट कॉलेज मिला है उनको आपको छियालीस हज़ार दो सौ पचास, ठीक है, ये फ़ीस आपको इतनी पे करनी होगी, ठीक, इतनी आपको पे करनी होगी। गवर्नमेंट गवर्नमेंट वालों को कोई भी फ़ी फ़ी पे करनी नहीं है, ठीक है, कोई भी आपको फ़ीस वहाँ पर पे करनी नहीं है जिन्हें गवर्नमेंट कॉलेज मिला है। और अगर आपको प्राइवेट कॉलेज मिला है तब आपको इतनी फ़ीस पे करना रहेगा, ठीक है, छियालीस हज़ार दो सौ पचास आप यहाँ पर पे कर सकते हैं, करना ही पड़ेगा, ठीक है, कर क्या सकते हैं अगर आपको कॉलेज लेना है नहीं। अब काफ़ी लोगों को कॉलेज नहीं मिला है तो वो पूछ रहे हैं कि सेकंड counselling क्या होने वाला है और सेकंड counselling कब से स्टार्ट होगी। तो सबसे पहली बात बताऊँ मैं, सेकंड counselling में आप थोड़ा आ, लोग क्या सोच रहे हैं कि जो फेज़ सेकंड अभी चल रहा है, ठीक है, जो हमारा फेज़ सेकंड के इस टाइम रजिस्ट्रेशन चल रहे हैं आपके, तो लोगों को लग रहा है लग रहा है कि हम इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो भैया ये राउंड आपका सेकंड नहीं है, second round means pool counselling होता है। भैया अभी आपको मैं सारी चीज़ें क्लियर करने वाला हूँ आगे, ठीक है। देखिए देखिए मैं आपको आगे दिखाता हूँ, चीज़ें बात करने वाले हैं। देखिए यहाँ पर साफ साफ लिखा है आपका जो फर्स्ट राउंड है, ठीक है, फर्स्ट राउंड यहाँ पर पहले आप क्लियरली देख लीजिए। जो यहाँ पर आपका फर्स्ट राउंड है वह आपका क्या है, phase first, phase second, phase third और फेज़ फोर्थ, इसी के अंदर आएंगे, ठीक है। मतलब आपका जो राउंड फर्स्ट है, फर्स्ट राउंड का मतलब होगा आपका phase first, second, third, fourth, इन्हीं के अंदर आपका आएगा राउंड फर्स्ट। राउंड टू का आप बिल्कुल एकदम क्लियरली देख लीजिए, राउंड टू का मतलब यहाँ पर क्या है, pool counselling. देखिए राउंड टू का मतलब यहाँ पर pool counselling है, इस चीज़ को आप बहुत ही ध्यान से समझ लीजिए। इसी चीज़ में काफ़ी लोगों को डाउट आ रहा था। तो देखिए राउंड टू का मतलब है pool counselling. जिन्हें कोई भी कॉलेज अलॉट नहीं हुआ है उनको पे उन्हें शो हो रहा होगा कि आप सेकंड राउंड में counselling के लिए जा सकते हैं। तो सेकंड राउंड का मतलब है pool counselling, ठीक है। अब pool counselling कब से होगी, सारी चीज़ें मैं बहुत पहले बता चुका हूँ सारी वीडियो में, बार बार हम इन्हीं चीज़ों पर टाइम वेस्ट नहीं कर रहे हैं, ठीक है। अब से अब बात आती है कि pool counselling pool counselling में फ़ीस वगैरह का क्या रहेगा, ठीक है। ये लोगों को परेशानी आ रही थी कि क्या हमें फिर से फ़ीस पे करनी होगी। मेन चीज़ मैं फ़ीस पे ही पूरा इस पर फोकस कर रहा हूँ क्योंकि आप लोगों को फ़ीस से रिलेटेड काफ़ी सारी दिक्कतें आ रही थी, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर हम फ़ीस की बात कर लेते हैं आगे।
राउंड टू की बात कर लेते हैं। राउंड टू का मतलब आप समझ गए होंगे कि pool counselling से मतलब है, जैसे कि मैंने अभी आपको ऊपर दिखा दिया था, ठीक है। तो देखिए राउंड टू यहाँ पर आ गया है, राउंड टू pool counselling, ठीक है। After the first round of counselling is completed the vacant seats in colleges are filled by pool counselling, ठीक। जो भी सीटें हमारी बचेंगी भी जो इन फेज़ के द्वारा फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ, इनके बाद जो आपकी सीट्स बचेंगी वो pool counselling में जाएंगी, ठीक है। pool counselling, हम pool counselling द्वारा उन पर एडमिशन्स ले सकते हैं। अब देखिए फीस की बात हुई थी, पहले तो मैं बता दूं थोड़ा सा कौन कौन पार्टिसिपेट कर सकते हैं। देखिए for pool counselling only those candidates are eligible who have not participated in the first round of counselling, ठीक है। मतलब कि जिन्होंने फर्स्ट, या तो आपने फर्स्ट counselling में भाग ही ना लिया हो, ठीक है, किसी भी फेज में आपने रजिस्ट्रेशन नहीं कराया हो, तब आप इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। या फिर लिखा है देखिए who are not allotted any college, या फिर आपको कोई भी अलॉट कॉलेज नहीं हुआ है तब भी आप pool counselling करा सकते हैं। और इसके बाद कुछ लोगों का आ रहा था कि अगर कॉलेज अलॉट हो गया है, ठीक है, who have fail who have who fail to pay balance fees against the allotted seat, मतलब आपको कोई सीट अलॉट हो गई है, आपने उसका पेमेंट नहीं किया है, जैसे आपको प्राइवेट कॉलेज अभी हो गया अलॉट, अब आप चाहते हैं हम इस प्राइवेट इस प्राइवेट कॉलेज में नहीं लेंगे एडमिशन, तो आप उसकी फ़ीस पे मत करिए और आप pool counselling करा सकते हैं, ठीक है। मतलब आप आपने पहले में पार्टिसिपेट लिया है, आपको कॉलेज अलॉट नहीं हुआ तब भी आप करा सकते हैं, अगर कॉलेज अलॉट हुआ है आपने फ़ीस पे नहीं करी है तब भी आप pool counselling के लिए जा सकते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जो कि आपको बिल्कुल मुझे क्लियर करना था। अब देखिए फ़ीस की बात कर लेते हैं। प्रोसीजर सब कुछ सेम ही रहेगा, रजिस्ट्रेशन और उसके बाद आपको college fees then fill the choice. लेकिन यहाँ पर फीस का देखिए फुल कॉलेज फीस, इस चीज़ को बिल्कुल ध्यान रखना है। फुल कॉलेज फीस मतलब आपको अब पाँच हज़ार सात सौ पचास नहीं बल्कि आपको पूरी कॉलेज फीस के साथ सात सौ पचास रुपये जमा करने होंगे, ठीक है। इस चीज़ को आप बहुत ही ध्यान से समझ लीजिए, मैंने पर्टिकुलर इसीलिए वीडियो बनाई है, काफ़ी लोगों को ये सारे डाउट्स आ रहे थे, तो आप देख लीजिए। इसमें मेन चीज़ आपकी यही है, आपको फुल कॉलेज फीस सबमिट करनी होगी, ठीक है। फुल कॉलेज फीस सबमिट करनी होगी। आपको मैं नीचे भी दिखा दे रहा हूँ, देखिए ये ये लिखा हुआ है साफ साफ, आप इसमें देख सकते हैं, ठीक है। counselling फ़ीस तो आपकी है साढ़े सात सौ रुपये, वो तो आपको फिर से सबमिट करनी होगी अगर हम फिर से pool counselling में पार्टिसिपेट करते हैं। They have to also deposit deposit यहाँ पे लिखा देखिए इक्यावन हज़ार दो सौ पचास, ये चीज़ देखिए आप इक्यावन हज़ार दो सौ पचास एज फुल कॉलेज फीस, मतलब आपको इक्यावन हज़ार दो सौ पचास प्लस सात सौ पचास फीस वहाँ पर पहले ही पेमेंट करना पड़ेगा। This amount will not be refunded if the candidate is allotted a college. अगर आपको कोई भी कॉलेज अलॉट हो जाता है, चाहे प्राइवेट हो, प्राइवेट ही मिलेगा, है ना, तो कोई भी कॉलेज आपको अलॉट हो जाता है, चाहे आपके मनपसंद हो चाहे ना हो, आपका फीस पेमेंट फीस जो है रिफंड नहीं होगा। तो आप बहुत ही ध्यान से counselling कराइएगा, pool counselling, या फिर आप डायरेक्ट एडमिशन के लिए भी किसी भी कॉलेज से बात कर सकते हैं। अगर आपकी पहली सीट कंफर्म वो लोग कर देते हैं, ऐसा हो सकता है मे बी, तो आप लोग ऐसा कर सकते हैं, क्योंकि इक्यावन हज़ार दो सौ पचास रुपये अगर आपने यहाँ पे फंसा दिए और अगर अगर आपको कॉलेज अलॉट नहीं हुआ तो यहाँ पर आपको दिक्कत आ जाने वाली है, ठीक है। तो आपको देखिए यही चीज़ मेन थी फीस पेमेंट, क्योंकि आप फंस गया तो काफ़ी दिन लग जाते हैं वापस आने में। भी आप देखिए कि जो आपको पाँच हज़ार रुपये जिन्हें कॉलेज अलॉट नहीं हुआ है, वह देखिए आपके पाँच हज़ार रुपये कितने दिन में आते हैं। मुझे लगता है कि लगभग एक महीना तो लग ही जाता है, ठीक है, तीस चालीस दिन आराम से लग जाते हैं। तो इस चीज़ को आप मान के चलिए। तो ये सारी चीज़ आपको बतानी थी कि आपको जो फीस है वह फुल पेमेंट करना होगा आपको pool counselling के लिए, ठीक है। और फर्स्ट counselling में कुछ लोग कह रहे हैं मुझे प्राइवेट कॉलेज मिला है, ये नहीं चाहिए, तो आप भैया अभी से देख लीजिए कि अगर आपको वह कॉलेज सही है, ठीक है, आप कर सकते हैं, तो आप बिल्कुल वही कॉलेज लीजिए जो भी अभी अभी आपको अलॉट हुआ है। आप नेक्स्ट pool counselling के लिए मत जाइए कि अब तक सीटें बची ना बची या फिर किन कॉलेजों में आपको मिलेगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको बहुत ही ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए ये चीज़ मुझे डिटेल आपको इसमें बतानी थी। अगर कोई और कोई डाउट हो आपका तो आप कमेंट कर सकते हैं। जय हिंद, जय भारत।